भारत की सेकुलरिजम के पर चर्चागर करनी है तो मैं बहुत जिम्मेवारी के साथ आज और गंबेरता से बात करना चाहता हूँ भारत का सेकुलरिजम इसले नहीं है कि समिधान के अंदर उस सब्द जोड़ दिया गया है भारत हजारों साल से सर्व पंत संभवाव इस तत्व ज्यान से जुड़ा हुआ है भारत ही दुनिया में एक देश है जिसकी फिलोसोफी कहती है एकमसत विप्राहा बहुता वधनती सत्य एक है जानकार लोग उसको अलग-अलग रूप में प्रस्तूप करते हैं भारत ही एक देश है जो कहता है सर्वे अपी सुखिना संतु सर्वे संतु निरामया सर्वे भद्राने पस्चंतु मा कस्ति दुख भागवे भारत कभी यह नहीं कहता है हिंदू सुखें न सुखें, अज़ने कहता है, भारत सब के लिए सोचने वाला देश है, और भारत का हजारों साल का इतियार देखिए, हिंदुस्तान में कभी तलवार ले करके, कभी दुनिया के विचार पर, संप्रदाय पर, समायक पर हमला नहीं बोला है, विस्तार बाद यह भारत की ब्लड में नहीं है, उस भारत को बिन साम्रदाइक सिखाने की कोशिच है, न हमें करनी चाहिए, न किसी और ने करनी चाहिए, जो लोग भारत की बिन साम्रदाइक ताके नाम पर कल बयाम भाजी की है, वह उन फारुक साब से पूछ राजाता है, भारत की बिन साम है और यह हमारी रगों में है सिर्फ स्वंभीदान में नहीं हमारी रगों में है हम सर्व समावेशक हैं यह देश ऐसा है जो प्रकृती की भी पूजा करता है पैड की भी पूजा करता है पानी की भी पूजा करता है यहां कोई पराया हो यह नहीं सकता पुरे ब्रह्मान को अ प्रिवार मानता है ये समाज है और उस समाज में अगर इस प्रकार की भाशा बोली जाए कभी का बार कोई घटना घटे और किसी का बयान आ जाए क्या हिंदुस्तान का सेकुलिजम इतना रद्दी है क्या कि कोई एक बनाएंद तो घराब हो जाएगा और इसलिए फारुग अ से मैं कहना चाहता हूं हजारों साल के हिंदुस्तान के इत्यास में भारत की हजारों साल की महान सेकुलिजम की परंपरा को सबसे बड़ी चोट गहरी चोट अगर कहीं पड़ी है तो कश्मीर में पड़ी है और वो भी सिमान फारुग अब्दला जी आपके पिताजी की राजनिती के चलते हुआ है सिमान भारुक अब्दला जी आपके बेटे की राजनिती के चलते हुआ है इस देश में कश्मीर एक ही है जहां से पंडितों को धर्म के अधार पर निकाल दिया गया जो सुफी परंपरा की भूमी थी उसको आपने नीजी राजनिती स्वात के लि करते हो पहले आपके पिता जी आप आपका बेटा कश्मीर की राजनिती को सारी दुनिया में कौमी रंग देने का पाप कश्मीर की धर्ती पर आपने किया है कश्मीर यह सुफी परंपरा की धर्ती है को कश्मीर यह सर्वसमाविश की धर्ती थी उसको यह दाल रगाने का का आपने किया है आपको शोगा नहीं देता है इस प्रकार की बयान दाए और अगर दूमना है तो किसने डूमना चाहिए जरत दर्पन में अपना चेहरा देख लो आपके पिताजी का चेहरा दर्पन के सामने खड़ा करकर के यह सवाल पूछो कि कश्मीर के पंडितों को वहां स सानसकृतिक विरासत को आये दिन चोट पहुचाते रहें इट रहने को हम आज भी हमारे संसकारों के कारण हमारे बनार के कारण राजरीति के कारण नहीं राष्ट भक्ति के कारण कहते हैं भारत सर्वपद्ध समभाव का मार्ग ही भारत के लिए स्रेश्ट मार्ग है वोडबेंक की राजरीति नहीं विकास की राजरीति ही भारत के लिए स्रेश्ट है यह हमारा कमिट्मेंट है सब का साथ सब का और हम उसी मुंत्र पर चलेंगे फारुग अब्दुला साहब जैसे कितने ही लोग अनाफशना बाते करें इससे गाड़ी डिरल होने वाली नहीं है देश उच्च मुल्यों पर चला है जय जगत का मंत्र ले करके चला है वसुधाय कुरुम्गम का लग में चला है कुरुमंत हुआ हुआ हुआ